दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर 5 ऐसी बड़ी समस्याओं की जो कि हर एक स्मार्टफोन फेस करता है अपडेट होने के बाद। और मेजरली जो हमारा फोकस रहेगा आज के वीडियो में वो Redmi K20 Pro के MIUI 11 update जो कि रिसेंटली आया था उसके बारे में रहने वाला है। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिए, आपको काफी कुछ इसमें जानने को मिलेगा। तो आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों बात कर लेते हैं हम आज के इस वीडियो के स्पॉन्सर की, जो कि है 1xBet। 1xBet दोस्तों एक इंडियन बेटिंग वेबसाइट है जहां पे आप सिंपली रजिस्टर करके और काफी सारा मनी अर्न कर सकते हो। रजिस्टर प्रोसेस बहुत ही सिंपल है दोस्तों, या तो प्रोमो कोड के थ्रू या फिर आप अपने फोन नंबर के थ्रू या ईमेल के थ्रू आप फटाफट से फटाफट रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्टर करते ही आपको 8000 बोनस पॉइंट मिल जाते हैं जब आप पहली बार इसमें कुछ अमाउंट ऐड करते हैं। तो उसके बाद आप यहाँ पर कसिनो, लाइव कसिनो और काफी सारे वर्चुअल स्पोर्ट और टीवी गेम्स पे जो है बैटिंग कर सकते हैं। तो मनी अर्निंग के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर के एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों हम अपने smartphone updates की। तो जब एक स्मार्टफोन नया मार्केट में आता है तो उसके अंदर जो सॉफ्टवेयर होता है वो उसके लिए मोस्ट स्टेबल सॉफ्टवेयर जो है वो होता है। यानी कि स्मार्टफोन देते वक्त जब कंपनी आपको जो सॉफ्टवेयर देती है वो सबसे ज्यादा स्टेबल सॉफ्टवेयर होता है। लेकिन होता है क्या कि OEMs यानी कि स्मार्टफोन ब्रांड डेवलपर टीम आपको अपडेट्स देती है और उन अपडेट्स के बाद आपका डिवाइस जो है और बदतर से बदतर होता जाता है और उसमें काफी सारी समस्याएं जो है वो आने लगती हैं। अब यहाँ पर हम बात करेंगे ऐसी 5 समस्याओं की जो कि मेजरली सभी डिवाइसेस में आपको देखने को मिलती हैं। इसमें बात करते हैं हम सबसे पहली प्रॉब्लम की। तो प्रॉब्लम जो पहली आती है दोस्तों वो है यहाँ पर बैटरी ऑप्टिमाइजेशन। जब भी आपके डिवाइस में कोई अपडेट आता है, चाहे वो security update हो या फिर कोई भी अपडेट हो, तो उसके बाद आपकी जो बैटरी परफॉर्मेंस होती है वो कहीं ना कहीं जो है वो अच्छी नहीं रह जाती है। यानी कि आपको हीटिंग, चार्जिंग, हीटिंग का इशू और यहाँ पर लेट चार्जिंग है यानी कि चार्जिंग टाइम इंक्रीज हो जाता है। ये सारे इश्यूज जो है वो आपको देखने को मिलते हैं बैटरी के एस्पेक्ट में। एंड अल्टीमेटली आपका जो है स्क्रीन ऑन टाइम वो भी डिक्रीज होता हुआ आपको दिखता है जब आप अपडेट कर लेते हो। तो बैटरी का इश्यू एक बहुत ही कॉमन इश्यू है जो मेजरली सभी लोग फेस करते हैं यहाँ पर। और अगला इश्यू यानी कि सेकंड इश्यू जो आप सभी को फेस करना पड़ता है यहाँ पर अगर अपडेट रिसीव करते हो आप कोई, तो वो है यहाँ पर UI optimisation का। भैया UI optimisation एक ऐसी चीज है जो कि बहुत ही ज्यादा जरूरी है आपकी यूजर एक्सपीरियंस को बढ़िया बनाने के लिए। लेकिन जब अपडेट आता है तो UI में बहुत सारी दिक्कतें आने लगती हैं, लाइक UI lag होने लगता है, जिटर्स आपको देखने को मिलती हैं, ऐप्स आपके क्रैश होते रहते हैं, रैम प्रॉपरली ऑप्टिमाइज नहीं होती, यानी कि अपडेट के पहले आप ज्यादा ऐप जो है रैम में स्टोर कर सकते थे, लेकिन अभी जो है कम ऐप्स में ही आपकी रैम जो है वो क्रैश हो जाती है। इस तरीके की प्रॉब्लम जो है वो आपको देखने को मिलती है अगर आप अपडेट कर लेते हो तो। और यहाँ पर एक चीज बताना चाहता हूँ कि दोस्तों बैटरी ऑप्टिमाइजेशन और UI optimisation ये दो मेजर प्रॉब्लम्स है जो कि बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स को क्रिएट करती हैं जिनके बारे में आगे चल के बताने वाला हूं। तो अगली प्रॉब्लम जो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है दोस्तों वो है ग्राफिक्स डिस्टर्बेंस। अब ग्राफिक्स ऐसी चीज है दोस्तों जो कि आपको हर जगह ही जरूरी होती है, चाहे आप वीडियोस प्ले कर रहे हो, चाहे आप कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर प्ले कर रहे हो जहाँ पे एडिटिंग वगैरह की जरूरत हो, चाहे आप जो है गेम्स प्ले कर रहे हो, तो ऐसे केस में आपको ग्राफिक्स की जरूरत होती है। गेमिंग परफॉर्मेंस आपकी अपडेट्स के बाद 99% केसेस में जो है बुरी हो जाती है और ये जो है ज्यादातर लोग फेस कर भी चुके हैं, यानी कि आपका ग्राफिक्स स्लो हो जाता है और यहाँ पर उतनी बढ़िया रेंडरिंग नहीं हो पाती है अगर आप गेम्स वगैरह खेलते हो like Call of Duty, PUBG etcetera. Heavy apps में और गेम्स में आपको जो है ग्राफिक्स की दिक्कत देखने को मिलती है, साथ ही साथ हीटिंग इश्यू भी आपको देखने को मिलता है अगर आप अपडेट करते हो तो। अगला जो इश्यू जनरेट होता है दोस्तों वो है यहाँ पर कैमरा को लेकर के। अब कैमरा का यूआई दोस्तों जो है वो लैग करने लगता है अगर आप अपडेट करते हो तो। ज्यादातर लोग इसके बारे में रिपोर्ट करते रहते हैं मुझे कि यार कैमरा जो है पहले जैसा नहीं रह गया है, कैमरा में नॉइज आ रही है, यानी कि आप जो इमेजेस कैप्चर करते हो उसमें नॉइज रहती है, कलर करेक्शन उतना बढ़िया नहीं रहता, सैचुरेशन बढ़ जाती है, घट जाती है। ये सारी दिक्कतें आपको कैमरा में देखने को मिलती हैं जब आप कोई भी अपडेट यहाँ पर कर लेते हो तो, जो कि काफी ज्यादा लोग यहाँ पर फेस करते हैं। कनेक्टिविटी की अब बात कर लेते हैं दोस्तों। नेटवर्क इश्यूज यहाँ पर काफी लोग फेस करते हैं, यानी कि जब अपडेट करते हैं तो उसके बाद जो मेजरली लोग ये शिकायत करते हैं वही नेटवर्क जो है वो स्लो हो गया है, वाईफाई में स्पीड नहीं आ रही है, मोबाइल डेटा अच्छा नहीं चल रहा और इवन चल भी रहा है तो बहुत ज्यादा लैग कर रहा है, इस तरीके की प्रॉब्लम्स आती हैं। हालांकि मैं यहाँ पर k20 pro के एस्पेक्ट में बात कर रहा हूँ तो k20 pro में जो लास्ट अपडेट आया था उसमें मेरे को कोई भी ऐसी नेटवर्क की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। लेकिन हाँ, मेजरली अपडेट्स जब आते हैं तो इस तरीके की प्रॉब्लम आपको देखने का जो है मिल जाती है। ये तो सारी प्रॉब्लम्स हो गई जो कि आप फेस करते हो जब भी आप अपने डिवाइस को अपडेट करते हो, चाहे सिक्योरिटी पैच हो या फिर कोई भी अपडेट हो। लेकिन ऐसा क्यों होता है ये जानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। एज you all know कि आजकल स्मार्टफोन ब्रांड्स हर 10 दिन पे एक नया स्मार्टफोन ले आकर के हमारे सामने रख दे रहे हैं। अब ऐसे में उनका टारगेट ये रहता है कि जो ओल्ड स्मार्टफोन यूजर है, ओल्ड इन the sense कि उनके लिए 6 से 1 साल पुराना फोन यूज करने वाला यूजर जो है वो ओल्ड हो जाता है, तो वो एक नए स्मार्टफोन पे अपग्रेड करा। अब ऐसे तो जनरली आप अपग्रेड करोगे नहीं, तो वो करते क्या है कि आपको जो अपडेट्स देते हैं उनमें कुछ इश्यूज, बग्स वो लोग दे देते हैं जिसकी वजह से आपके डिवाइस में आपको दिक्कत आने लगती है और आप कहते हो मेरा डिवाइस पुराना हो गया है, दिक्कतें दे रहा है, इस तरीके की चीजें। सर्विस सेंटर में कोई ऐसा सॉफ्टवेयर को लेकर के समाधान हो नहीं पाता है, तो आप अल्टीमेटली करते क्या हो, यहाँ पर स्मार्टफोन ही अपग्रेड करने की सोचते हो। इवन जो आईफोन है हमारा यहाँ पर, वो भी आईफोन की प्रीवियस जनरेशन को उतना स्टेबल अपडेट नहीं देता जितना कि लेटेस्ट सीरीज को, आईफोन 11 की सीरीज को देता है। मेरा एक फ्रेंड है जो कि आईफोन X use कर रहा है और उसने मेरे को बताया कि यार जो अपडेट आया है iOS 14 का वो यहाँ पर उतना ज्यादा स्टेबल नहीं है जितना कि अदर डिवाइसेस में यहाँ पर मिलता है। तो सेम केस और भी स्मार्टफोन ब्रांड्स के साथ है यहाँ पर कि जो अपडेट ये लोग देते हैं उसमें डिवाइस को स्लो डाउन कर देते हैं। अब ये तो बात हो गई प्रॉब्लम की दोस्तों, अब सॉल्यूशन क्या है? एक्चुअली अपने लेवल पे टेक्निकली देखा जाए तो हम लोग भी कुछ नहीं कर सकते। हम लोग सिर्फ इतना कर सकते हैं कि अगर आप कोई एक नया डिवाइस आज के टाइम में परचेज करते हो तो आप मेक श्योर करो कि आपका जो स्टॉक सॉफ्टवेयर है आप उसी पर रहने की कोशिश करो, ज्यादा जरूरत ना हो तो।
और security updates में अपडेट करने से बचो डिवाइस को। और यहाँ पर जो मेजर सॉफ्टवेयर updates होते हैं जैसे एंड्रॉइड 10 से एंड्रॉइड 11 का, एंड्रॉइड 9 से एंड्रॉइड 10 का, ये सारे सॉफ्टवेयर जो है अपडेट आप करने की कोशिश करो। और जो चिंदी सॉफ्टवेयर updates होते हैं like security updates, beta updates, alpha updates, ये सारे updates आप करने से बचो तो हो सकता है कि आपकी डिवाइस की लाइफ और ज्यादा बढ़ जाए। यानी कि स्टॉक सॉफ्टवेयर अगर आप किसी डिवाइस में यूज करते हो तो उसकी लाइफ अल्टीमेटली ज्यादा हो जाएगी अगर आप साल 2 साल 3 साल तक वही सेम सॉफ्टवेयर यूज करते हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम उस तरीके की देखने को नहीं मिलेगी जो कि आपको लेटेस्ट सॉफ्टवेयर updates को लेकर के मिलती है। सेम कुछ इस तरीके का हिसाब किताब K20 Pro में हुआ। जो जो मैंने आपको ऊपर प्रॉब्लम्स बताई नेटवर्क इश्यू को छोड़ करके, वो सारी प्रॉब्लम्स K20 Pro के यूजर फेस कर रहे हैं। और बात ये होती है कि 2020 में K20 Pro यहाँ पर कितना बढ़िया है, क्योंकि ये अपडेट जब से आया है बहुत सारी दिक्कतें हो रही हैं। miui 12 का अपडेट कैसा आता है कैसा नहीं वो तो मैं आपको बताऊंगा ही। फिलहाल के लिए इस अपडेट में काफी सारी दिक्कतें हैं यहाँ पर और मैं उम्मीद करता हूँ कि Xiaomi यहाँ पर इसको फटाफट से फटाफट सॉल्व कर दे, क्योंकि ये है उनका एक फ्लैगशिप डिवाइस पिछले साल का। फिलहाल के लिए इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करना चाहता हूँ। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर के साथ साथ चैनल सब्सक्राइब कर देना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।